और यहाँ पे देखिए सब्सक्राइब का लाल बटन है, बेल आइकन में प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको नई वीडियो की सूचना मिलती रहे। देखिए कितनी बेहतरीन बेहतरीन हमने थंबनेल पर ही मेंशन कर दिया है स्टॉक के नाम, तो ज़रूर सब्सक्राइब करें। आइए बढ़ते हैं। Confidence petroleum एक ऐसा स्टॉक या कंपनी कह लें जो 2015 के बाद एक बहुत बड़ा मल्टीबैगर बन गया था। हम उसके रिटर्न भी दिखाएंगे आपको। तो बेसिकली मैं इस कंपनी के बारे में कुछ बताना चाहूँगा कि Confidence Petroleum ये क्या करते हैं। ये देखिए, अब डिविजन्स सिलेंडर मैन्युफैक्चरिंग में है, एलपीजी बॉटलिंग एंड ब्लेंडिंग में है, पैक्ड एलपीजी मार्केटिंग में है, ऑटो एलपीजी डिस्पेंसिंग स्टेशंस, और इनका अपना खुद का जो ब्रांड है गो गा go gas. Confidence Petroleum has scaled up its traditional business of LPG cylinders and LPG bottling and blending along with the businesses related to natural gas distribution. अब गवर्नमेंट जिस प्रकार की आई है, पहले चलिए मानते थे कि सिलेंडर्स की जो मैन्युफैक्चरिंग होगा, जिस प्रकार से कई करोड़ लोगों को सिलेंडर दिए गए हैं, तो इन कंपनियों को फ़ायदा हुआ क्योंकि मैन्युफैक्चरिंग बहुत ज़्यादा बढ़ी है। और आने वाले समय में भी अगर यही वर्तमान सरकार यही रवैया अपनाती है कि बहुत सारे लोगों को घर घर गैस पहुंचाओ, फ्री में दो, गरीबों को मुफ्त में दो, तो कहीं ना कहीं मैन्युफैक्चरिंग ज़्यादा बढ़ेगी और इन कंपनियों को ऑर्डर्स मिलेंगे। तो आ, समझ गए होंगे मैं क्या कहना चाह रहा था। अब बढ़ते हैं हम इनके फंडामेंटल्स की तरफ कि क्या प्राइस है और क्या किस भाव पे ट्रेड कर रहा है। तो पहले हम देखते हैं 52 वीक लो था इसका बत्तीस रुपये और हाई बनाया इसने 41, और आज का जो भाव है चौंतीस रुपये पचहत्तर पैसे। आज है छः जून सॉरी छः जुलाई 2019। पी रेशियो देखिए इसका है 14.24, अर्निंग पर शेयर है 2.44, प्राइस टू बुक है 2.49, डिलीवरी 55% यानी 50% के ऊपर ही है, तो बहुत शानदार है। डिविडेंड पेइंग स्टॉक है और मार्केट कैप है नौ सौ इक्यावन करोड़ की, एक माइक्रो कैप कंपनी है, फेस वैल्यू एक की है। हाँ, इंडस्ट्री पी इसकी 19.94 है, जबकि पी इसका है 14.18, हम देख ही चुके हैं। आइए हम और कुछ देख लेते हैं, जैसे कि इस कंपनी में डेट कितना है। हाँ, अगर हम बैलेंस शीट पे आते हैं इसके, तो टोटल डेट है 58 का, जो कि बहुत कम है, और टोटल एसेट्स हैं इनकी 427 करोड़ की।
वैल्यूएशन जिस प्रकार से इस साइट पे बताया गया है तो एक अट्रैक्टिव वैल्यूएशन पे ट्रेड हो रहा है। बिटवीन प्राइस अगर तेईस से उनचास रुपये यानी पचास रुपये तक भी पहुंचता है इसका प्राइस तो भी अट्रैक्टिव वैल्यूएशन पर है। जिस प्रकार से इसकी अर्निंग और प्राइस है उस हिसाब से इसको एक दिया गया यहाँ पे जजमेंट साइट की तरफ से। और पचास रुपये के बाद फिर यहाँ फेयर वैल्यूएशन पे आएगा एट्टी एट, फिर उसके बाद ये एक्सपेंसिव हो जाएगा। पी रेशियो हम देख ही चुके हैं। रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉय है ट्वेंटी टू पॉइंट फोर सेवन की एक आकर्षक है। रिटर्न ऑन इक्विटी 17.07 ये भी एक काफ़ी अट्रैक्टिव है। और हाँ, सेल्स ग्रोथ है इसकी thirty point one nine percent, obviously एक ज़बरदस्त है। ई बी I T growth है forty five point nine zero और प्लेस शेयर्स one point three one percent है, हम आगे भी देख लेंगे। और नेट डेट टू इक्विटी है ज़ीरो पॉइंट टू एट यानी ज़ीरो पॉइंट टू एट, एक से अंदर ही है। अगर हम फाइनेंशियल इसके देखते हैं तो दिसंबर अठारह यानी दिसंबर अठारह से मार्च उन्नीस क्वार्टर फोर के रिजल्ट देखते हैं तो नेट सेल्स जहां थी दिसंबर अठारह में दो सौ तिरासी करोड़ की, वहीं मार्च उन्नीस में हो गई दो सौ छियासी करोड़ की, यानी one point zero seven percent की अपसाइड है। लेकिन ऑपरेटिंग प्रॉफिट में यहाँ पे four point one two percent की डाउन साइड है। और आ, नेट प्रॉफिट में हालांकि यहाँ पे इनको मुनाफा है one point four seven percent की अपसाइड है दिसंबर अठारह से मार्च उन्नीस के मुकाबले, लेकिन मार्जिन में यहाँ पे zero point six four percent की थोड़ी सी गिरावट है। वहीं अगर हम ईयर ऑन ईयर देखते हैं मार्च अठारह से मार्च उन्नीस में तो शानदार रिजल्ट्स हैं। <clears throat> सॉरी, नेट सेल्स जहाँ पे मार्च अठारह में थी वन एट्टी फोर करोड़ की, वहीं मार्च उन्नीस में हो गई दो सौ छियासी करोड़ की, यानी fifty four point eight seven percent की अपसाइड है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट में भी यहाँ sixty five point three one percent की अपसाइड है, इंटरेस्ट भी कम हुआ है और कंसोलिडेटेड नेट प्रॉफिट है इनका गजब का है यहाँ पे वन सेवेंटी नाइन परसेंट, यानी जहाँ मार्च अठारह में था छः करोड़ पचहत्तर लाख के आसपास, वही मार्च उन्नीस में हो गया अठारह करोड़ चौरासी लाख, ज़बरदस्त, शानदार। और मार्जिन में भी यहाँ पे zero point seven five percent के अपसाइड है। तो बहुत बढ़िया रिजल्ट्स रहे ईयर ऑन ईयर और थोड़े से क्वार्टर फोर में कम थे। तो एक बेहतरीन कंपनी है। और शेयर होल्डिंग पैटर्न में देखिए प्रमोटर्स ने अपनी होल्डिंग इंक्रीज़ की हुई है, लेकिन थोड़े से यहाँ पे शेयर गिरवी है one point three one percent की। चलिए इतना तो चलता है, कुछ पैसे की ज़रूरत होगी तो इन्होंने गिरवी रख दी है। और एफ I eyes हैं तीन, फोर पॉइंट नाइन नाइन परसेंट की इनकी होल्डिंग है, mutual funds यहाँ पे नहीं है, अदर डी आईज इंश्योरेंस कंपनियाँ भी नहीं हैं, और इंडिविजुअल इन्वेस्टर्स यानी रिटेल इन्वेस्टर्स यहाँ पे thirty three point nine four percent की अच्छी होल्डिंग बना रखी है।
Industrial gases and fuels private sector की कंपनी है और मार्केट कैप हम देख ही चुके हैं। अपनी इंडस्ट्री में यह तीसरी पोजीशन पे है और 10 पैसे पर शेयर के हिसाब से इसने 31 जनवरी 2019 को डिविडेंड दिया था इस वर्ष। अब हम अगर इसके एक चार्ट देखते हैं मनी कंट्रोल की साइड पे प्राइस वाइज, तो देखिए अपने हाई से कितना नीचे आ चुका है। हाई यहाँ था करीब 8 अगस्त 2018 को सत्तावन रुपये के आसपास और अभी फ़िलहाल चल रहा है ये चौंतीस रुपये के प्राइस पे ट्रेड हो रहा है। यानी 5 जुलाई को, जो आज तो मार्केट बंद है, आज शनिवार है, चौंतीस रुपये, जबकि कल आ, आ, बजट पेश हुआ था और बजट में यहाँ पे यही स्टॉक है, मतलब बहुत सा और भी सारे कई स्टॉक्स होंगे जिसमें इसको ग्रीन यानी कि एक रुपये नब्बे पैसे की अपसाइड इसमें 5.78%। तो जाहिर सी बात है कि सरकार की तरफ से इसके लिए कुछ पॉजिटिव न्यूज़ होगी बजट में इनके लिए। तो सिलेंडर से रिलेटेड है, गवर्नमेंट तो बहुत ही सपोर्ट करती है, बहुत लोगों को सिलेंडर बांटती है, गैस घर घर पहुँचे, लोग चूल्हे से जो खाना बनाते हैं धुएँ से बचें तो इनकरेज करते हैं और बढ़ावा देते हैं। तो इस प्रकार के आइए हम रिटर्न भी देख लेते हैं कि रिटर्न किस प्रकार के इनके रहे दस सालों से और पाँच सालों। दस सालों में देखिए दो सौ तिरसठ परसेंट के रिटर्न है, लेकिन पाँच सालों में ग्यारह सौ तिरसठ परसेंट, इतने गिरने के बावजूद भी ग्यारह सौ तिरसठ परसेंट के अभी भी रिटर्न दिख रहे हैं। चार सालों में ग्यारह सौ छियानवे परसेंट के रिटर्न दिख रहे हैं और तीन सालों में भी शानदार छः सौ दो परसेंट के रिटर्न है। दो सालों में एक सौ एक परसेंट के रिटर्न है, लेकिन जिन्होंने एक साल पहले पैसे लगाए उनको बत्तीस परसेंट का लॉस है। ईयर टिल डेट में भी आठ point eight point six seven percent के लॉस है। सिक्स मंथ में जिन्होंने पैसे लगाए उनको ट्वेंटी परसेंट के आसपास के लॉस है और three months one month one week में भी नेगेटिव में रिटर्न है, लेकिन वन डे कल बजट के दिन यहाँ पे पौने छः परसेंट के आसपास यहाँ पे जंप मारा। तो अट्रैक्टिव वैल्यूएशन है, एक सिलेंडर मैन्युफैक्चरिंग की अच्छी कंपनी है दोस्तों। तो जिन लोगों को लगता है कि अभी भी आगे इसमें जान बाकी है, चार पाँच सालों में इस कंपनी को काफ़ी ऑर्डर्स मिलेंगे या इनके प्रोडक्ट्स बिकेंगे या गैस से रिलेटेड इन चीज़ को बढ़ावा मिलेगा, ऐसे सूझबूझ के साथ चाहें तो अभी छोटी प्राइस, इसका स्टॉक प्राइस छोटा है, कुछ शेयर्स आप चाहें तो इन्वेस्ट कर सकते हैं। आ, थोड़ा सा रिस्क एंड रिवॉर्ड वाला मामला है, माइक्रो कैप कंपनियाँ नीचे चली जाती हैं, लेकिन इस कंपनी के फंडामेंटल्स और इस कंपनी के प्रोडक्ट्स अच्छे दिख रहे हैं मुझे। चलिए मैं वीडियो यहीं वाइंड अप करता हूँ, अपनी सूझबूझ के हिसाब से जो चाहे तो डिसीजन ले सकते हैं। Thank you for watching this video friends.